चा, कच्छा आठ, पाठ तीन, वरन और उसके भेद, प्रेस एक सही विकल पर सही का चिन लगाईए, का वरन के ब्लेंग भेद हैं, दो, स्वर व्यंजन के मुख्य भेद होते हैं, तीन, गायारालवा, व्यंजन हैं, अन्तस्त व्यंजन, ससह हैं, उस्म व्यंजन, प्रेसन दो, रिक्त इस्थानों की पूर्ती कीजिये, का जब किसी, जब इस पर, जब स्वरों का उचारण, मुख्य और, सी होता है, तब भी, ब्लेंग कहलाती हैं, पहली में आएगा नासिका, और दूसरी में आएगा अनुनासिक, जब स्वरों का उचारण की वल, मुख्य सी होता है, तब भी, ब्लेंग कहलाती हैं, ब्लेंग में आएगा निरनुनासिक, गा ब्लेंग का उचारण करती समय, स्वांस की बाद, नाक सी निकलता है, कहलाती हैं, अनुस्वार, गा सब्दों का उचारण करती हुए, किसी किनी पर विसेश बल देने को बलेंग कहते हैं श्वरा घात प्रेशन दीन नीचे लिके प्रेशनों के उत्तर दीजिए का वरण किसे कहते हैं उसके प्रकार भी लगिए वरण उस छोटे से छोटे खंड को कहते हैं जिस केक टुकुडे फिर ना किये जा सकें जैसे ताहलंद दाहलंद आद वरण के दो भेद हैं नम्मर एक स्वर वरण नम्मर दो व्यंजन वरण ख स्वर किसे कहते हैं उधारण सहित स्वरों के भेद भी लिखिये उत्तर स्वर वरण उने कहते हैं जिनका उच्चारण बिना अन्य वरण की सायता के अकेले की आजा सकता है जैसे अ अ अ इ उ ररी ए अ अ अ अ अ अ अ अ अ ये ग्यारा स्वर हैं नमबर एक हर स्वर स्वर ये चार हैं चोटा चोटी चोटा उ ररी नमबर दो दीर्ग स्वर्ग ये साथ है चोटा आ बड़ा आ बड़ी इ चोटा बड़ा उ चोटी ये बड़ी है चोटा उ बड़ा उ चोटी अंग और बड़ी अंग नमबा दो पलूत स्वर ओम पैसन तीन गा ब्यंजन किसे कहते हैं और किसे कहते हैं और उसके कितने वेद हैं उत्तर ब्यंजन वरण उन्हें कहते हैं जिनके वो चारण में स्वर वरणों की आवशक्ता होती है और जो स्वयम अकेले बोले नहीं जा सकते जैसे काखा गागा आद बंजनों के मुख्य तीन वेद हैं घा अनुनासिक किसे कहते हैं उदारण देकर स्पष्ट कीजिए उत्तर अनुनासिक का उचारण मुख्य और नासिका दोनों के दोनों से मिलकर होता है जैसे हसना, पांच, सांसगाड, अड़ा, स्वारागाद किसे कहते हैं उदारण देकर इस्पष्ट कीजिए उत्तर सब्दों का उचारण करते हुए किसी वरण पर विसेस वल देने को स्वारागाद कहते हैं जैसे कभी-कभी सब्द या सब्दान्स के मद्द वाले या अंतिम वरण का उचारण अपून होता है उसे हल अच्चर की तरह बोला जाता है तब उससे पूर्व वरण पर अधिक भल पड़ता है जैसे कल समय नर आद इनका उचारण का कल समय नर की तरह होता है जैसे चोटी अंग और बड़ी अंग